Hello friends, welcome to my channel. आइए आज हम बनाने जा रहे हैं Apple Jam. Apple Jam बनाने के लिए हमने लिया है एक किलो एप्पल, जिसको हमने छील के मोटे मोटे स्लाइस कर लिए हैं। रफली हमने इसे चॉप किया है, कोई फाइन चॉपिंग नहीं करनी है। दो ग्लास हमें पानी चाहिए जो करीब 700 ml होगा, और हमने 750 ग्राम शक्कर ली है। दो हमने लिए हैं दालचीनी के टुकड़े और थोड़ा सा हमने ऑरेंज कलर लिया है। आइए अब हम सबसे पहले अपने एप्पल ट्रांसफ़र करते हैं। ये एप्पल हमने ट्रांसफ़र कर लिए हैं और इसमें हमने दो ग्लास या लगभग 750 ml पानी डाल करके इसको गलने के लिए हमने 10 से 15 मिनट चढ़ा देना है और इसे ढक के हमें पकाना है ताकि ये अच्छे से गल जाए। ये देखें, एप्पल बिल्कुल गल गए हैं और एकदम से इसका पल्प जो था वो बिल्कुल गल के तैयार हो गया है। अब हम इसे छन्ने में से छान लेंगे ताकि इसका जो भी रेशे हैं वो अलग हो जाएं और ये एक बिल्कुल स्मूथ पेस्ट की तरह बन जाए। ये देखिए, अब हम इसको छान लेंगे। इस तरीके से हमें सारे पल्प को छान लेना है ताकि इसमें जो भी कोई रेशे वगैरह आए या बीज अगर कोई रह गया हो तो वो इस गूदे से बिल्कुल अलग हो जाए। इस तरह से हमें सारा पल्प इस छन्ने में से निकाल लेना है। ये देखिए, हमने पूरा पल्प जो है छन्नी में से छान लिया है। अब हम इसमें कलर ऐड करेंगे और इसको दोबारा से पकने के लिए हमें गैस पे रखना है। इसके साथ ही जो हमने अपनी दालचीनी ली थी वो इसमें डालेंगे और अपनी शक्कर जो हमारी 750 ग्राम है वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको पकाते रहेंगे जब तक ये जमने वाली कंसिस्टेंसी पे ना आ जाए तब तक हमें इसको पकाना है। अभी ये थोड़ा सा टाइम लेगा पकने में, तब तक हम इसे चलाते रहेंगे और ये काफ़ी कम हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारा जो पल्प था उसमें शक्कर सब डलने के बाद ये पक के बिल्कुल जैम की शक्ल में आ चुका है और ये हमारा जैम देखिए इस तरीके का हो गया है और ये बिल्कुल जम रहा है। अब हम इसको अलग कर देंगे, फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये हमारा जैम बिल्कुल तैयार है। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें और हमें कमेंट्स करें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.